इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं फ्रेंड्स कि आप redmi mobile phone में quick setting developer tiles setting का यूज कैसे कर सकते हैं और ये सेटिंग क्या होता है और इसे कैसे यूज किया जाता है। तो ये जानने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा और अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल के ऑप्शन पर जरूर क्लिक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जब आप अपने redmi mobile phone के सेटिंग में जाएंगे और उसके बाद दोस्तों जब आप नीचे आकर जब आप यहाँ एडिशनल सेटिंग पर क्लिक करेंगे और उसके बाद नीचे आकर जब आप यहाँ डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों जब आप नीचे आएंगे तो दोस्तों आपको डेवलपर ऑप्शन में एक आपको सेटिंग देखने को मिल जाएगा क्विक सेटिंग्स developer tiles का। तो जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर आपके सामने चार पांच ऑप्शन आ जाएंगे, सो लेआउट बॉन्ड्स का, profile H W U I rendering का, उसके बाद फोर्स आर टी एल लेआउट का और उसके बाद विंडोज एनिमेशन स्केल का। अब दोस्तों देखिए इसे कैसे यूज किया जाता है मैं आपको बता देता हूं। तो दोस्तों आप यहां से जिस भी सेटिंग को इनेबल कर देंगे, जैसे देखिए मैं यहां से यहां से जो है चारों सेटिंग को इनेबल कर देता हूं, तो ये चारों सेटिंग का जो है आपको एक आइकन मिल जाएगा आपको अपने नोटिफिकेशन पैनल में। जैसे दोस्तों आप देख सकते हैं वो चारों सेटिंग का यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आइकन बन गया है, सो लेआउट बॉन्ड्स का भी, profile H W U I rendering का भी और दोस्तों एनिमेशन स्केल का भी। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर जो है आइकन बन गया है। अब दोस्तों इसे आप यहाँ से यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आप सो लेआउट बॉन्ड्स वाले सेटिंग को कैसे यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सो लेआउट बॉन्ड्स वाला सेटिंग मेरा यहाँ पर है। अब दोस्तों देखिए जब हम यहाँ पर क्लिक करके इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो इससे क्या होगा कि इससे दोस्तों हमारे मोबाइल में जो है एक लेआउट बॉन्ड बन जाएगा। आपको सभी सेटिंग के चारों तरफ आपको एक सर्कल दिखने लगेगा। आप दोस्तों अगर आप अपने मोबाइल के फ़ोन के मेन सेटिंग में भी जाएंगे तो भी यहाँ पर आपको जो है ये बॉन्ड्स देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आपको इसे ऑफ करना है तो आप यहाँ पर क्लिक कर दीजिए, उसके बाद ये ऑफ हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दूसरा सेटिंग है profile H W U I rendering का। तो दोस्तों इसका भी आइकन जो है ऊपर बन चुका है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका आइकन बन चुका है profile H W U I rendering का। अब दोस्तों देखिए अगर आप इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो इससे क्या होगा, तो दोस्तों इससे ये होगा कि आपके मोबाइल में जो है एक ग्राफ बन जाएगा जब आप अपने मोबाइल को यूज करेंगे। तो मतलब कि दोस्तों आप जितने देर तक यूज करेंगे तो उसका जो है यहाँ पर एक ग्राफ देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आपको इसे बंद करना है तो आप जो है यहाँ इस सेटिंग पर क्लिक कर दीजिए, ये सेटिंग बंद हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ तीसरा सेटिंग मिल जाता है force R T L layout director का। तो इसका भी आइकन जो है यहाँ नोटिफिकेशन पैनल में बन चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पर रहा। दोस्तों जब आप यहाँ पर क्लिक करके इस सेटिंग को इनेबल कर देंगे तो दोस्तों इससे क्या होगा कि इससे आपका मोबाइल जो है बिल्कुल उल्टा हो जाएगा। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि पहले जो है मेरा मोबाइल डाटा का सेटिंग इस तरफ था, अब दोस्तों मोबाइल डाटा का सेटिंग इस तरफ आ गया है। और दोस्तों यहाँ पर भी देख सकते हैं पहले दोस्तों सेटिंग इनेबल करने वाला ऑप्शन इधर था, लेकिन दोस्तों अब जो है इधर हो चुका है। उसके बाद दोस्तों देखिए बैक करने वाला ऑप्शन इधर था, लेकिन अब दोस्तों बैक करने वाला यहाँ आ चुका है। इसी तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ जो है डेवलपर ऑप्शन में भी जो है सारा सेटिंग अब जो है उल्टा हो चुका है। तो इस सेटिंग को ऑन करने से ये होता है। अब दोस्तों अगर आपको इसे बंद करना है तो दोस्तों आपको जो है नीचे की ओर नोटिफिकेशन पैनल को स्वाइप करना है।
और दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करके इस सेटिंग को ऑफ कर देना है। तो उसके बाद आपका मोबाइल जो है फिर से उसी तरीके से हो जाएगा जिस तरीके से पहले था। तो आप देख सकते हैं मेरा मोबाइल फिर से उसी तरीके से हो चुका है। और और दोस्तों इसमें आपको एक ऑप्शन मिल जाता है विंडोज एनिमेशन स्केल का। तो दोस्तों इस सेटिंग का भी ऊपर आइकन बन चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है विंडोज एनिमेशन स्केल आ चुका है। अब दोस्तों देखिए जब आप यहाँ पर क्लिक करके इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो इससे क्या होगा दोस्तों कि आपके मोबाइल का जो है एनिमेशन यानी कि दोस्तों चलने का स्पीड कम हो जाएगा। जैसे दोस्तों देखिए हम अपने मोबाइल को बैक करते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि कितना धीमा से यहाँ पर बैक हो रहा है। आप देख सकते हैं बहुत ही धीमे तरीके से यहाँ पर बैक हो रहा है। या दोस्तों अगर हम किसी सेटिंग को भी ओपन करेंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है बहुत धीमे धीमे ये सेटिंग ओपन हो रहा है। तो इस तरीके से आप जो है इस सेटिंग को यूज कर सकते हैं। अगर आपको बंद करना है एनिमेशन स्केल को तो आप जो है यहाँ इस वाले आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ये बंद हो जाएगा और फिर आपका मोबाइल जो है नॉर्मल स्पीड में आ जाएगा। तो इस तरीके से आप जो है redmi mobile phone में quick setting developer tiles setting का यूज कर सकते हैं। अगर आपको करना है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। अगर यहाँ पर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।